हेलो बच्चों, समर्थ फैमिली में आपका स्वागत है। तो बच्चों लास्ट वाली क्लास में अपन ने देखा था, है ना, एंगल Between Two Lines, है ना, दो लाइन के बीच में एंगल कैसे फाइंड करते हैं, और जो दूसरा कंसेप्ट था फाइव इन वन कंसेप्ट, है ना, उससे काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनते हैं, चार पांच तरीके से जो एग्जामिनर है वो क्वेश्चन पुट अप कर सकते हैं। आज की इस क्लास में अपन डिस्कस करेंगे डिस्टेंस Between Two Lines. अच्छा, इसमें दो टॉपिक पढ़ेंगे। पहला टॉपिक रहेगा distance Between two parallel lines, और जो दूसरा टॉपिक रहेगा वो रहेगा अपना distance Between two skew lines. अच्छा, जो स्क्यू लाइंस होती है, स्क्यू लाइंस कैसी होती है? Something like this, non parallel non intersecting. जैसे ये दोनों लाइन है, दिख रहा होगा, है ना, ना तो ये पैरेलल है, है ना, और ना ये इंटरसेक्टिंग है। तो ऐसी दो लाइन को क्या बोलते हैं? स्क्यू लाइंस बोलते हैं। तो आज का सेशन शुरू करते हैं। इसमें पहला टॉपिक है अपना distance Between two parallel lines. अच्छा, मान लो एक लाइन है L1 और ये दूसरी लाइन है L2, है ना। सपोज करो ये L1 और ये L2, दो लाइन है और इसका वेक्टर इक्वेशन है गिवन है। मान लो L1 का वेक्टर इक्वेशन है वेक्टर r, ये हो गया A1 vector plus lambda times B1 vector, और जो L2 है, L2 का भी वेक्टर इक्वेशन गिवन है, vector r is equal to A2 vector plus, है ना, म्यू बी वेक्टर। अच्छा, यहां पर जो पैरेलल लाइन है तो डायरेक्शन तो सेम रहेगी, तो यहां पर ये हो जाएगा लैम्डा बी वेक्टर। दोनों का डायरेक्शन सेम रहेगा तभी तो पैरेलल लाइन है। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ इसका डायरेक्शन भी बी वेक्टर और इसका डायरेक्शन भी बी वेक्टर। इसके ऊपर पॉइंट लिया कोई, इसके ऊपर पॉइंट लिया मान लो बी, ये हो गया इसका पोजीशन वेक्टर ए टू। इसके ऊपर एक पॉइंट लिया ए, इसका नाम हो गया ए वन वेक्टर। अपने को इसमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना है, तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कौन सा होगा? यही होगा परपेंडिकुलर डिस्टेंस। अच्छा, जो ये वेक्टर आएगा, ये वेक्टर आएगा A two minus A one vector. अच्छा, मान लो इनके बीच में एंगल है थीटा, इसकी जो डायरेक्शन है, इसकी डायरेक्शन क्या है? बी वेक्टर, इसकी डायरेक्शन क्या है? B vector. अब इस ट्रायंगल में आप देखो, इस वाले राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर मान लो ये डी पॉइंट है, जो बी डी आएगा, बी डी क्या आएगा इसके अंदर? ये आएगा ए बी साइन थीटा।
है ना, वर्टिकल कंपोनेंट, है ना, या साइन थीटा लगाओ, साइन थीटा क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस, तो बी डी सोल्व करके आएगा ए बी साइन थीटा, या डायरेक्ट भी अप्लाई है ना कर सकते हो। जो वर्टिकल कंपोनेंट क्या होता है, ए बी साइन थीटा। अच्छा, दो वेक्टर, मान लो वेक्टर ए और वेक्टर बी, है ना, दो वेक्टर के लिए जो साइन थीटा निकालते थे वो कैसे निकालते थे, ए क्रॉस बी का मोड अपॉन में मोड ए मोड बी। तो यहां पर इन दोनों के बीच में एंगल है थीटा, तो ये क्या होगा, ये होगा ए बी जो साइन थीटा आएगा मोड के अंदर, है ना, इन दोनों का क्रॉस Product, किसका, इस वेक्टर का और बी वेक्टर का, A two minus A one cross B vector, upon में क्या लिखेंगे, अपॉन में लिखेंगे A two minus A one का mod, A two minus A one का मोड और बी का मोड, साइन थीटा यही आएगा, साइन थीटा, इन दोनों वेक्टर के बीच में एंगल थीटा था तो उसके लिए साइन थीटा निकाला, क्रॉस Product और इसका मैग्नीट्यूड एंड इसका मैग्नीट्यूड। अच्छा, जो ए बी है, ए बी तो A two minus A one का मोड है, इससे ये कैंसिल हो गया, तो फाइनली जो बी डी बचा, क्या बचा, बी डी, है ना, तो बी डी कितना बचेगा, है ना, मोड के अंदर A two minus A one, है ना, ये बचा क्रॉस बी वेक्टर और अपॉन में मैग्नीट्यूड ऑफ बी वेक्टर, ऐसा बोल सकते हैं। तो दो पैरेलल लाइन के बीच में डिस्टेंस आ गई ये। अच्छा, मान लो कार्टेशियन इक्वेशन गिवन है आपको, तो उसको वेक्टर इक्वेशन में कन्वर्ट कर लेना, देन ये फॉर्मूला अप्लाई कर लेना। तो ये आ गया दो पैरेलल लाइन के बीच में डिस्टेंस। अच्छा, इसके ऊपर एक आध क्वेश्चन करते हैं। हाँ जी बेटा, इसमें क्वेश्चन क्या है, है ना, find the shortest distance between the parallel lines. अच्छा, ये दोनों पैरेलल लाइन दे रखी है आपको, है ना, इनके बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस या इनके बीच में डिस्टेंस कैलकुलेट करना है। अच्छा, जो फॉर्मूला पड़ गया है वो तो किसके लिए था, है ना, वेक्टर के अंदर फॉर्मूला पड़ा, कार, कार्टेशियन के अंदर थोड़ी पड़ा है। अच्छा, ये L1 है और ये L2 है। यहां पर जो डायरेक्शन है टू थ्री सिक्स और इसकी डायरेक्शन है L2 की फोर सिक्स ट्वेल्व। जो डायरेक्शन रेशियोज है एक दूसरे के क्या है, प्रोपोर्शनल है, इसका मतलब ये पैरेलल है, पैरेलल तो उसने बोल ही रखा है। अच्छा, तो जो इसकी डायरेक्शन है, दोनों की डायरेक्शन मैं ले सकता हूं बी वेक्टर, है ना, बी वेक्टर। तो यहां पर जो बी वेक्टर आएगा, बी वेक्टर को या तो ये ले लो या ये ले लो, एक ही बात है, क्योंकि इसमें दो से मल्टीप्लाई हो रहे हैं, इनके डायरेक्शन पहले वाली जो लाइन है उसके डायरेक्शन रेशियो में किसका मल्टीप्लाई हो रहा है, टू का। तो यहां पर या तो ये डायरेक्शन ले लो या ये डायरेक्शन, एक ही बात पड़ेगी। तो सपोज करो पहले वाली डायरेक्शन ली, तो ये कितना हो गया, two I cap plus three J cap और प्लस का सिक्स के कैप, ये ले लिया बी वेक्टर।
अच्छा <clears throat> यहाँ पर मैंने बताया था x one y one z one, है ना, ये क्या होता है, पॉइंट होता है। और जो अपॉन में लिखा रहता है, डिनोमीटर में लिखा रहता है, वो क्या होता है, डायरेक्शन रेशियो या डायरेक्शन, सिंपल। तो L1 की डायरेक्शन क्या होगी, टू थ्री सिक्स, है ना, यहां पर बी वेक्टर ले लिया। अच्छा, L2 के ऊपर कोई पॉइंट बताओ मेरे को, L2 के ऊपर पॉइंट हो जाएगा, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर करेंगे तो ये आएगा थ्री थ्री और यहां पर आएगा माइनस का फाइव। ऐसे ही L1 के ऊपर पॉइंट, L1 के ऊपर पॉइंट क्या आएगा, वन टू माइनस फोर। तो जो डिस्टेंस बताई थी, डिस्टेंस का फॉर्मूला कितना आया था, क्या आया था, A two minus A one cross B vector और मैग्नीट्यूड ऑफ बी वेक्टर, ये डिस्टेंस आया था। यहां पर A two minus A one निकालो, है ना, A two minus A one vector, A two कहाँ है, ए टू ये रहा, थ्री माइनस वन ये आएगा two i cap, three minus two है ना, प्लस का जे कैप और minus five minus minus four, तो कितना आएगा, माइनस का के कैप। ये आ गया A two minus A one vector. Okay, इसको हटाते हैं थोड़ा सा, हम्म, चलो ये क्रॉस Product निकालते हैं, A two minus A one, A two minus A one cross B vector. इसको डिटरमिनेंट से निकालेंगे, ये होगा I cap J cap K cap, है ना। इसमें आएगा A two minus A one, इसके Scalar component two one minus one, और जो वेक्टर बी है इसके Scalar कंपोनेंट टू थ्री सिक्स। इसको सोल्व करो तो ये कितना आएगा, आई कैप, तो सिक्स प्लस थ्री ये कितना आ गया, नाइन, डन। और माइनस का जे, ये कितना आएगा, ये गया ये गया, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ये कितना है आपका टू, है ना, ये है टू थ्री सिक्स, टू है ना ये, अच्छा जे ये गया, सिक्स टू जा सिक्स टू जा कितना हो गया ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस टू ये हो गया आपका फोर्टीन, प्लस का के कैप, तो ये कितना बनेगा, थ्री टू जा सिक्स माइनस टू ये बनेगा फोर। तो इसका क्रॉस Product निकाला। अच्छा <clears throat> यहां पर क्या था, मैग्नीट्यूड था, यहां पर ये फॉर्मूले में था मैग्नीट्यूड, इसका मैग्नीट्यूड कितना आएगा, A two minus A one cross B vector, इसका मैग्नीट्यूड आएगा फाइनली नाइन का स्क्वायर आएगा एट्टी वन प्लस, और ये रूट के अंदर फोर्टीन का स्क्वायर आएगा वन नाइनटी सिक्स, और जो फोर है फोर का स्क्वायर आएगा सिक्सटीन। तो ये कितना आएगा, सोल्व करके, सोल्व करोगे तो ये बनेगा वन नाइनटी सिक्स और सिक्सटीन और ये बन गया एट्टी वन, सिक्स ये आएगा थ्री और ये बनेगा नाइन और ये बना टू, है ना, टू नाइन्टी थ्री। तो यहाँ पर आएगा टू नाइन्टी थ्री का रूट। तो ये कितना आ गया, ये सोल्व करके आया रूट ऑफ टू नाइन्टी थ्री। अच्छा, जो बी वेक्टर है, बी वेक्टर ये रहा, इसका मोड निकालो। बी वेक्टर का मोड कितना आएगा, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस ये हो गया थर्टी सिक्स, ये बनेगा सेवन, फोर्टी नाइन हो गया। तो यहाँ पर ये कितना आया सेवन। तो फाइनली सोल्व करके डिस्टेंस कितना आया, ए ऑप्शन, है ना। तो इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर ए। अच्छा, इसमें चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। I hope समझ में आ रहा होगा। ओके, हाँ बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, find the vector equation of the line parallel to the line. इस लाइन के पैरेलल हो और किस पॉइंट से पास करे, इस पॉइंट से पास करे। पहले इसको देखते हैं। देखो जैसे मान लो इस पॉइंट से पास कर रही है थ्री जीरो माइनस फोर, और जो दूसरी लाइन है समथिंग लाइक दिस, दूसरी लाइन है x minus one upon five, और इसको लिख लिया स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लिया, इसको लिख लिया है ना y माइनस थ्री अपॉन में माइनस टू, इसमें से है ना माइनस वन कॉमन लेके डिनोमीटर में भेज दिया, तो कितना बचेगा y माइनस थ्री और यहाँ पर आएगा माइनस टू, स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लिया, तो z प्लस वन अपॉन में फोर। अच्छा, स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने की क्यों जरूरत पड़ी, क्योंकि अपने को डायरेक्शन रेशियो चाहिए थे। डायरेक्शन रेशियो तभी फाइंड करेंगे जब स्टैंडर्ड फॉर्म में होगा, अदरवाइज नहीं, है ना, ऐसे नहीं निकालेंगे। अच्छा, तो इसकी डायरेक्शन पता चल गई, इसकी डायरेक्शन क्या होगी, ये दोनों पैरेलल लाइन है तो इसकी डायरेक्शन होगी फाइव माइनस टू और ये हो गया फोर। अब इसका इक्वेशन है ना, इसको बोल दिया एल वन और इसको बोल दिया एल टू। तो एल वन का जो इक्वेशन आएगा, एल वन किससे पास करती है, इसके ऊपर जो पॉइंट आएगा, इसके ऊपर पॉइंट आएगा वन थ्री माइनस वन। तो एल वन की वेक्टर फॉर्म क्या आ जाएगी, है ना, इसको बोला एल वन, इसको बोला एल टू, ये हो जाएगा R vector is equal to I cap plus three J cap और माइनस का के कैप प्लस लैम्डा टाइम्स ये आएगा five I cap minus two J cap और प्लस का फोर के कैप। ओके, ऐसे ही जो एल टू आएगा, है ना, एल टू, एल टू का इक्वेशन क्या आएगा, ये तो एल वन आया, एल टू क्या आएगा, R vector is equal to, इसके ऊपर पॉइंट लो, पॉइंट क्या है थ्री आई कैप और माइनस का फोर के कैप प्लस म्यू Five i cap minus two j cap plus four k cap, ये आ गया। अच्छा, तो अब आपके पास दो लाइन है, पैरेलल लाइन, और उनके बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कैसे फाइंड करते हैं, आपके पास फॉर्मूला है, आगे आप सोल्व करना है इसको। ओके, नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है distance between two skew lines. मैंने बताया था स्क्यू लाइंस कैसे हो-, कौन सी होती है, है ना। देखो ये वाली लाइन है ना, ये क्या है, ना तो पैरेलल है और ना इंटरसेक्टिंग है। ऐसी दो लाइन को क्या बोलेंगे, skew lines, non parallel non intersecting. अच्छा, इसके बीच में जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आएगा, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कौन सा होगा, ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, है ना, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस इसके बीच में सबसे शॉर्टेस्ट आएगा, है ना। यहां पर भी परपेंडिकुलर होगा, इस पर भी परपेंडिकुलर, यहां पर भी। चलो, ये थ्री डी डायग्राम था, इसके अंदर कैसे दिखाएंगे। अच्छा, <clears throat> मान लिया ये L1 है और ये L2 है। L1 का इक्वेशन है अपने पास r vector is equal to A one plus lambda B one vector. ऐसे ही L2 का इक्वेशन सपोज करो अपने पास है r vector is equal to A two plus mu और बी टू वेक्टर। इनके बीच में अपने को शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फाइंड करना है। अच्छा, इसके ऊपर पॉइंट लिया, मान लो इसके ऊपर पॉइंट है बी, इसको बोल दिया ए टू वेक्टर। इसके ऊपर पॉइंट लिया ए, इसका नाम है ए वन वेक्टर। इसकी डायरेक्शन होगी बी वन वेक्टर और इसकी डायरेक्शन होगी बी टू वेक्टर। इसमें किसी बच्चे को दिक्कत नहीं है। जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आएगा, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, अच्छा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस सपोज करो यहां पर ये भी परपेंडिकुलर है और ये भी परपेंडिकुलर है। थ्री डी डायग्राम बनाया था। अच्छा, इसको नाम दे दिया सी और इसको नाम दे दिया डी। तो जो सी डी होगा वो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आएगा। इसको कैसे फाइंड करेंगे? अच्छा, क्वेश्चन के अंदर इसका इक्वेशन भी पूछ लेता है, है ना, इक्वेशन कैसे फाइंड करेंगे उसका भी तरीका बताऊंगा। अच्छा, <clears throat> इन दोनों को ज्वाइन कर लो आप, इन दोनों को ज्वाइन कर लो। यहां पर जो सी डी वेक्टर आएगा, सी डी वेक्टर है ना, ध्यान से देखना, जो सी डी वेक्टर आएगा ये वाला वेक्टर है ना, ये क्या होगा, ये सी डी वेक्टर देखो इसकी डायरेक्शन है बी टू वेक्टर, इसके परपेंडिकुलर है और इसकी डायरेक्शन है बी वन वेक्टर। तो यहां पर जो सी डी वेक्टर आया, ये वाला, है ना, ये जो वेक्टर है सी डी वेक्टर दिख रहे, ये बी वन के भी परपेंडिकुलर होगा, बी टू के भी परपेंडिकुलर होगा। इस वेक्टर की डायरेक्शन कैसे फाइंड करोगे? अच्छा मान लो ये फ्री वेक्टर है, सपोज करो ये बी वन वेक्टर है और ये बी टू वेक्टर है। देखो जैसे मान लो कोई प्लेन है, ठीक है, इधर पड़ा है बी वन वेक्टर और ऐसे पड़ा है बी टू वेक्टर, इन दोनों के परपेंडिकुलर वेक्टर कौन सा आएगा, B one cross B two vector. तो यहां पर जो सी डी वेक्टर है बी वन के परपेंडिकुलर है, बी टू के भी परपेंडिकुलर है, तो सी डी वेक्टर क्या आएगा, सी डी वेक्टर आ जाएगा, ये जो वेक्टर है ये आएगा finally B one cross B two vector. Done. जो सी डी वेक्टर आएगा वो क्या आएगा, B one cross B two vector. अच्छा अब मेरे को ये डिस्टेंस चाहिए। अब क्या हो रहा है यहां पर, जैसे ये ए बी है, है ना, और यहां पर ये है, सपोज करो ये B one cross B two vector है, तो इधर से मैं मान लो परपेंडिकुलर ड्रॉप करूं यहां पर आएगा, और इधर से परपेंडिकुलर ड्रॉप करूं यहां पर आएगा। तो जो ये डिस्टेंस आया है ना, मान लो ये है सी और ये है डी, जो भी है, तो ये क्या हो रहा है, इस ए बी का इस वेक्टर के ऊपर प्रोजेक्शन, यही तो हो रहा है। तो यहां पर जो सी डी आएगा, सी डी क्या होगा, ए बी का B one cross B two vector पर प्रोजेक्शन। अच्छा मान लो ये ए वेक्टर है, है ना, और ये B one cross B two vector है, तो इसके ऊपर प्रोजेक्शन कैसे निकालते हैं? अच्छा प्रोजेक्शन का बताया था मैंने, मान लो ये वेक्टर ए है और इधर है वेक्टर बी, तो वेक्टर ए का वेक्टर बी के ऊपर प्रोजेक्शन का फॉर्मूला क्या होता है, ए डॉट बी और अपॉन में मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर बी, यही होता है। ओके, तो यहां पर जो सी डी आएगा, सी डी क्या होगा, सी डी, ये जो वेक्टर आया ये आया निकल के A two minus A one, ठीक है, इन दोनों का डॉट Product तो कितना आएगा, A two minus A one dot ये आएगा B one cross B two, ठीक है। जिस वेक्टर के ऊपर प्रोजेक्शन लेते हैं, है ना, <clears throat> तो ऊपर तो ये क्या आएगा, है ना, इन दोनों का डॉट Product और डिनोमीटर में रहेगा, है ना, इसका magnitude B one cross B two का magnitude, B one cross B two का मैग्नीट्यूड। अच्छा बेटा, इसमें क्या हुआ, ए बी का जो ये वाला वेक्टर है B one cross B two, है ना, A two minus A one का इस वेक्टर के ऊपर जो प्रोजेक्शन होगा वो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस के बराबर होगा, क्योंकि ये डिस्टेंस है इसलिए इस पर क्या लगा देते हैं, मोड लगा देते हैं। तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का फॉर्मूला अपने पास ये आ गया, है ना, इसको है ना याद भी रखना है, है ना, लर्न करना है इसको।
तो ये आ गया shortest distance between two skew lines. इसके ऊपर क्वेश्चन करते हैं। ओके, इसमें क्वेश्चन क्या है, find the shortest distance, shortest distance निकालनी है and the vector equation of the shortest distance. जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस वाली लाइन थी उसकी वेक्टर इक्वेशन भी फाइंड करनी है। अच्छा, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन है। चलो हाँ जी बेटा, <clears throat> देखो L1 अपने पास गिवन है, L1 जो L1 है, L1 क्या गिवन है, R vector is equal to three I cap plus five J cap और प्लस का seven K cap plus lambda I cap minus two J cap और प्लस का के कैप। ऐसे ही जो L2 आएगी, L2 क्या आएगी, R vector is equal to L2 है minus I cap minus J cap minus K cap और प्लस का म्यू यहां पर आएगा seven I cap minus six J cap और प्लस का के कैप, ये आएगा। इससे ए वन ए टू और बी वन वेक्टर और बी टू वेक्टर कंपेयर कर सकते हो। अब यहां से शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितना हो जाएगा, जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का फॉर्मूला था वो आएगा A two minus A one, है ना, dot B one cross B two और अपॉन में magnitude of B one cross B two, इसका मैग्नीट्यूड। तो यहां पर जो A one A two minus A one आएगा, हाँ बेटा, तो ये तो हो गया सपोज करो ए वन, है ना, और ये हो गया ए टू वेक्टर और ये क्या हो गया बी वन वेक्टर और ये क्या हो गया बी टू वेक्टर। चलो तो, तो क्या A two minus A one vector ये निकालते हैं। A two minus A one vector कितना आया, दिस माइनस दिस, ये आएगा माइनस फोर आई कैप और ये कितना होगा माइनस सिक्स जे कैप और माइनस एट के कैप, ये आया A two minus A one vector. ऐसे ही B one cross B two vector find करते हैं, ये कितना आएगा I cap J cap K cap, है ना। अ, ये कितना दे रखा इसमें, ये बी वन वेक्टर है ना, इसके Scalar component one minus two one और ये आएगा सेवन माइनस सिक्स वन। इसको सोल्व करते हैं आई कैप, Minus two plus six, minus two plus six, four, minus J, ये गया ये गया, वन माइनस सेवन यानी कि माइनस सिक्स प्लस के कैप, ये कितना आएगा, ये गया ये गया, माइनस सिक्स और प्लस फोर्टीन, तो ये बनेगा प्लस का एट। डन, ओके। तो दोनों का डॉट Product कराते हैं, इसको हटा देते हैं अभी फिलहाल। हाँ बेटा, तो A two minus A one dot B one cross B two, चलो इनका डॉट Product कराओ, है ना, तो माइनस फोर इंटू फोर, तो ये कितना हो जाएगा, माइनस का सिक्सटीन, माइनस सिक्स इंटू में ये आएगा प्लस का सिक्स, तो कितना हो गया माइनस सिक्स और प्लस का सिक्स, माइनस का थर्टी सिक्स, माइनस एट और प्लस का एट, तो कितना आएगा माइनस का सिक्सटी फोर, तो ये बना माइनस वन वन सिक्स, ये बना। अच्छा, B one cross B two का मैग्नीट्यूड निकालें, B one cross B two का मैग्नीट्यूड, इसका मैग्नीट्यूड कितना आएगा निकल के, ये आएगा, है ना, कि फोर का स्क्वायर सिक्सटीन प्लस सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स और प्लस ये कितना बनेगा सिक्सटी फोर, तो ये निकल के आएगा रूट ऑफ वन वन सिक्स। चलो, तो इसमें क्या हुआ, इसका वैल्यू, इसका वैल्यू तो सोल्व करके आया कितना, इसका वैल्यू सोल्व करके आया माइनस वन वन सिक्स और ये आया रूट ऑफ वन वन सिक्स, इसका मोड, तो ये फाइनली कितना हो जाएगा रूट वन वन सिक्स, तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकल गया। अच्छा, इसमें जो सेकंड पार्ट है वो है, है ना, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का जो इक्वेशन है वो कैसे फाइंड करेंगे। अच्छा ओके, तो <clears throat> जैसे ये लाइन थी, एक लाइन ये थी, ठीक है, तो एक लाइन ये थी अपनी, समथिंग लाइक दिस, इसको एल वन बोला था और ये क्या था, एल टू था। इसके ऊपर एक पॉइंट था बी और इसके ऊपर एक पॉइंट था ए। डन। इसकी डायरेक्शन क्या थी, बी वन, है ना, बी वन वेक्टर, इसकी डायरेक्शन थी बी टू वेक्टर। इसके ऊपर एक पॉइंट था ए टू वेक्टर और इसके ऊपर एक पॉइंट था ए वन वेक्टर।
तो जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आई थी, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस सी डी ये आई थी, यहाँ पर भी परपेंडिकुलर थी, यहाँ पर भी परपेंडिकुलर थी, वो कैसे फाइंड करेंगे, उसका इक्वेशन कैसे फाइंड करेंगे। तो इसमें क्या करोगे आप, जो ये लाइन है L1 उसके ऊपर जनरल पॉइंट लोगे। क्या लोगे, जनरल पॉइंट, है ना, जनरल पॉइंट लिया। अच्छा, जैसे इसको कार्टेशियन में चेंज कर लो, है ना, L1, जो L1 बनेगी, L1 क्या बनेगी, x माइनस थ्री अपॉन में, अपॉन में आएगा वन और y माइनस फाइव अपॉन में माइनस टू, और ये क्या बनेगा, z माइनस सेवन अपॉन में बनेगा वन। ये तो आ गया L1। ऐसे ही L2 क्या आएगा, L2 आएगा आपका x plus one y plus one z plus one, और ये कितना आएगा सेवन, ये माइनस सिक्स और ये आएगा वन। तो इसमें आप क्या करो, देखो जो L1 है, है ना, ये बोल दो इसको लैम्डा के इक्वल है और ये मान लो ये म्यू के इक्वल है। L1 के ऊपर जनरल पॉइंट निकालो और L2 के ऊपर जनरल पॉइंट निकालो। अच्छा, मान लो वो C पॉइंट है और ये D पॉइंट है, ठीक है। ये किसमें आएगा, जो C पॉइंट होगा L1 के ऊपर है, ये लैम्डा की टर्म्स में आएगा, है ना, in terms of lambda, in terms of lambda. और यहां पर जो D पॉइंट है वो क्या आएगा, in terms of mu, mu की टर्म्स में आएगा। अब इसमें आप क्या करना, दो कंडीशन लगाना। अच्छा, ये पॉइंट पता चल गया लैम्डा की टर्म्स में और ये म्यू की टर्म्स में, तो यहां पर क्या हो गया, जो सी डी वेक्टर है, सी डी वेक्टर आएगा in terms of, in terms of lambda and mu, lambda और म्यू की टर्म्स में आएगा। तो आप दो कंडीशन लगाना, जो सी डी वेक्टर है, है ना, सी डी वेक्टर, एक तो पहला रहेगा बी वन के परपेंडिकुलर, तो C D dot B one vector ये आएगा जीरो, और दूसरी कंडीशन क्या होगी, C D dot B two, B two vector is equal to zero. Lambda and mu में दो इक्वेशन बनेगी, दोनों को सोल्व करना। दोनों को सोल्व करने के बाद देखो लैम्डा का वैल्यू आ गया, इट मींस सी पॉइंट आ गया, ऐसे ही म्यू का वैल्यू आ गया, इट मींस डी पॉइंट आ गया। अब दो पॉइंट पता चल गए, इनके बीच में डिस्टेंस भी निकाल सकते हैं और इसका इक्वेशन भी निकाल सकते हैं। तो आज की क्लास अपन यहीं पर समाप्त करते हैं। समर्थ फैमिली में ऐसे ही बने रहे। Thank you.